Pregnancy टाइम में हम हमेशा ऐसी डाइट लेने की कोशिश करते हैं जो कि हेल्दी हो, जो कि होने वाले बच्चे और जो प्रेग्नेंट मदर हैं उनके लिए, दोनों के लिए ही फायदेमंद हो। तो आज हम एक ऐसी ही चीज के बारे में बात करने वाले हैं जो कि है बीटरूट, जिसे हम चुकंदर भी कहते हैं। Pregnancy टाइम में हम बीटरूट कब से खाना शुरू कर सकते हैं, कितना एक दिन में हमको खाना चाहिए, किस तरीके से खाना सही होता है और किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, ये सारी चीजें आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आप pregnancy टाइम में बीटरूट यानी चुकंदर खा रहे हैं या नहीं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, मैं आपको बता दूं कि pregnancy टाइम में भी आप चुकंदर यानी बीटरूट खा सकते हैं। इसके न्यूट्रिएंट्स की बात करें तो इसमें होता है folate, iron, calcium, vitamin C, इसके अलावा इसमें फाइबर भी काफी अच्छा होता है। इन सारे न्यूट्रिएंट्स की वजह से pregnancy टाइम में अगर आप इसको खाते हैं तो इससे आपको बहुत सारे फायदे मिलते हैं और होने वाले बच्चे के लिए भी ये फायदेमंद रहता है। अब चुकंदर खाने से pregnancy टाइम में आपको क्या-क्या फायदे होते हैं ये जान लेते हैं। सबसे पहली चीज देखिए, इसमें मैंने बोला कि इसमें आयरन अच्छा होता है, तो अगर आप चुकंदर खाते हैं pregnancy में तो इससे आपका हीमोग्लोबिन अच्छा बना रहता है, आपको अनीमिया होने के चांसेस नहीं होते हैं। और हीमोग्लोबिन अगर आपका pregnancy टाइम में अच्छा रहता है ना तो इससे बच्चे तक भी अच्छा ऑक्सीजन पहुंचता है। चुकंदर में होता है फॉलेट, जो बेबी के दिमागी विकास के लिए बहुत अच्छा है और बेबी को बर्थ डिफेक्ट्स होने के चांसेस नहीं होंगे अगर आप चुकंदर खाते हैं और अपनी डाइट में फॉलेट को इंक्लूड करते हैं। नंबर थ्री, इसमें विटामिन सी काफी अच्छा है, तो ये आपके और आपके होने वाली बेबी की इम्यूनिटी को भी अच्छा करता है। चुकंदर में पाया जाता है कैल्शियम, जिसकी वजह से आपके और आपके बेबी की बोन्स भी स्ट्रांग होती हैं। चुकंदर खाने से आपके और आपके बेबी की स्किन भी अच्छी होती है। बीटरूट में फाइबर होने की वजह से ये आपको pregnancy टाइम में कॉन्स्टिपेशन से भी बचाता है। इसके अलावा pregnancy में अगर आप बीटरूट खाते हैं तो आपको जेस्टेशनल डायबिटीज और हाई बीपी के चांसेस नहीं होंगे, क्योंकि ये हाई बीपी और शुगर के लेवल को भी कंट्रोल करता है। कभी-कभी जब बॉडी में आपको सूजन लगती है ना pregnancy टाइम में, तो अगर आप बीटरूट को अपनी डाइट में इंक्लूड करते हैं तो इस चीज में भी आपको आराम मिलता है। तो देखा आपने कितने सारे फायदे हैं pregnancy टाइम में बीटरूट यानी चुकंदर खाने के। pregnancy में बीटरूट आप शुरुआत से ही खा सकते हैं, यानी कि pregnancy के पहले महीने से ही आप चुकंदर खा सकते हैं, इसमें कोई परेशानी नहीं है। पर हाँ, जैसे इसके फायदे हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि आप बहुत ज्यादा ही बीटरूट अपनी डाइट में इंक्लूड कर रहे हैं। हर चीज एक लिमिटेड अमाउंट में खाई जाए तो ही उसके फायदे हैं। तो एक जो बीटरूट है चुकंदर का मीडियम साइज का होता है ना, उसका आपको आधा, मतलब पूरा चुकंदर नहीं लेना मीडियम साइज का, उसका आधा आपको एक दिन में खाना चाहिए। तो देखिए, बीटरूट आप कच्चा भी खा सकते हैं या फिर उसको पकाकर भी खा सकते हैं। कुछ लोग होते हैं जिनको बीटरूट कच्चा खाने से प्रॉब्लम होती है, उनको पेट दर्द हो जाता है या pregnancy टाइम में नोजिया वॉमिटिंग होने लग जाता है, या फिर बीटरूट खाने के बाद उनको जो टंग होती है, जीभ होती है ना, उसमें थोड़ी जलन जलन सी फील होती है। अगर आपको कच्चा चुकंदर खाने से ऐसा कुछ फील होता है तो आप उसको पकाकर खा सकते हैं। कुछ तरीके हैं जिनसे आप बीटरूट खा सकते हैं pregnancy टाइम में, जैसे कि आप बीटरूट को ऐसे सैलेड सलाद के रूप में खा सकते हैं, आप बीटरूट और टमाटर का सूप बनाकर पी सकते हैं, आप चुकंदर का रायता बनाकर खा सकते हैं, आप चुकंदर और गाजर का जूस बना सकते हैं, उसमें थोड़ा सा नींबू डाल के पीते हैं तो ये भी pregnancy टाइम में अच्छा रहता है। आप चुकंदर की इडली बनाकर भी खा सकते हैं। चुकंदर को अच्छे से ग्रेट करें जो इडली का बैटर होता है, और फिर इडली बना लें और फिर उसको खा सकते हैं, ये भी बहुत फायदेमंद रहता है। बीटरूट का रायता बनाना भी बहुत आसान है। इसके लिए आपको दही में थोड़ा सा जो चुकंदर है वो घिस लेना है, ग्रेट कर लेना है, थोड़ा सा उसमें नमक डाल लीजिए, थोड़ी सी हरी मिर्च काट लीजिए, फिर इसमें आपको ऊपर से तड़का लगाना है। तड़के के लिए आप पैन में थोड़ा सा घी लीजिए, उसमें थोड़ा सा राई दाना और जीरा डालिए और इसमें जो है कड़ी पत्ता भी आप डाल सकते हैं और इस तड़के को फिर आपको ऊपर से, मतलब वो जो रायता है उसमें आपको डाल देना है और इसको मिक्स करके आप खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है और इसके बहुत सारे फायदे भी आपको मिलेंगे। तो इन सब तरीकों से आप pregnancy टाइम में बीटरूट को खा सकते हैं, लिमिटेड खाना है और कुछ बातों का ज़रूर ध्यान रखें कि खाली पेट आप बीटरूट मत खाइए, वरना आपको pregnancy टाइम में नोजिया, वॉमिटिंग, पेट दर्द की प्रॉब्लम हो सकती है। तो I hope आपको pregnancy में बीटरूट खाना चाहिए या नहीं बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.